Hello everyone, good morning everyone. चलिए आज हम लोग मॉडल पेपर थर्ड सॉल्व करेंगे, जिसमें मॉडल पेपर थर्ड में ऑलरेडी हम लोग पार्ट वन में फोर्टी क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर चुके हैं, है ना। एंड जो हमारे पास रेस्ट ऑफ क्वेश्चंस हैं, लाइक फोर्टी क्वेश्चंस इस क्लास में करेंगे। ये वीडियो उन सभी एस्पायरेंट्स के लिए बहुत हेल्पफुल रहे जो लोग EMRS exam 2023 का देने जा रहे हैं। इसके अलावा जो लोग UP TGT and PGT की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनके लिए ये इम्पोर्टेंट है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्लास में फोर्टी क्वेश्चंस किए थे, तो लास्ट क्वेश्चन हमारा क्या था? Path taken in the eye ball by light rays, है ना। जो लाइट फॉल होती है हमारी रेटिना पर, वो लाइट फॉल होने का पाथवे क्या था, इसको हम लोगों ने समझा था। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या आया था? Option number D. आज नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन। देखिए फोर्टी वन क्वेश्चन क्या है, that is the Eustachian tube is passage connecting the. Eustachian tube किससे कनेक्ट होती है? Inner ear with pharynx, eye with larynx, या फिर मिडिल ईयर विथ फैरिंग्स, या फिर मिडिल ईयर विथ आई। अगर आपको याद होगा ईयर की इन एनाटॉमी है ना, तो आप डेफिनेटली समझ गए होंगे यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होने जा रहा है। देखिए एक बार डायग्राम देखेंगे। सपोज करिए ये हमारे ईयर की, हमारा ईयर है, जो बाहर की तरफ ये है ईयर पिन्ना, या इसी को हम ऑरिकल कह देते हैं। ये हमारी साउंड वेव को कलेक्ट करता है। इसके बाद एक कैनाल हमारे मिडिल ईयर को ज्वाइन करती है, जिसे हम एक्स्ट्रा ऑडिटरी मिएटस कहते हैं। एक्स्ट्रा ऑडिटरी मिएटस में हेयर लाई हेयर प्रेजेंट होते हैं, है ना, बहुत स्मॉल हेयर प्रेजेंट होते हैं, और यहीं पर सेरुमिनस ग्लैंड प्रेजेंट होती हैं जो कि सेरुमेन को सिक्रीट करती हैं। सेरुमेन क्या है? ये हमारे ईयर का ईयर वैक्स है जो कि डस्ट पार्टिकल्स और इंसेक्ट को ट्रैप कर लेता है और हमारे इंटरनल या मिडिल ईयर तक नहीं जा पाते हैं। उसके बाद ये हमारा मिडिल ईयर है। मिडिल ईयर, मिडिल ईयर में यहाँ पर टिम्पेनम प्रेजेंट होता है, जिसको हम ईयर ड्रम भी कह देते हैं। तो ये हमारा क्या है? टिम्पेनम। प्लीज़ आप अच्छे से अपनी नोटबुक पर डायग्राम ड्रॉ करेंगे।
टेम्पेनम से हमारी ईयर ऑसिकल जो कि मेलियस है ये अटैच होती है। हमारे मिडिल ईयर में थ्री ईयर ऑसिकल्स प्रेजेंट होती हैं, थ्री बोन्स प्रेजेंट होती हैं, मेलियस, इनकस और स्टेपिस। जो मेलियस बोन है ये टेम्पेनम से अटैच होती है आगे की तरफ, और पीछे बीच में जो हमारी इनकस बोन है उससे अटैच होती है, और इनकस बोन फिर स्टेपिस से अटैच होती है। इसके बाद जो स्टेपिस बोन है ये फेनेस्ट्रा ओवेलिस से फेनेस्ट्रा ओवेलिस से अटैच होती है। जो आप ये यहाँ पर देख पा रहे हैं ये क्या है आपका फेनेस्ट्रा ओवेलिस, या इसी को हम ओवल विंडो कह देते हैं, और ये है आपका फेनेस्ट्रा रोटेंड्रस जिसे हम राउंड विंडो भी कहते हैं। और यहीं से हमारी कॉकलिया अटैच होती है, कॉकलिया से आपका ये वेस्टिब्यूल ऑपरेटस अटैच होता है। तो वेस्टिब्यूलर ऑपरेटर्स और कॉकलिया को मिलाकर हम कह देते हैं इंटरनल ईयर। तो ये हमारा क्या है इंटरनल ईयर, और ये हमारा है मिडिल ईयर, जिसमें जो आप ये स्ट्रक्चर्स देख पा रहे हैं ये क्या है स्टेचियन ट्यूब। स्टेचियन ट्यूब जो है ये हमारे फैरिंग्स में जाकर ओपन होती है, तो इसको हम मिडिल ईयर कहते हैं, मिडिल ईयर। एंड ऑरिकल और ऑडिटरी मेटस ये आपके एक्सटर्नल ईयर के अंतर्गत आते हैं। तो external ear, middle ear and internal ear. तो आपसे क्वेश्चन में देखिए क्या पूछा गया है, स्टेचियन ट्यूब जो है ये किससे कनेक्ट होती है? तो जो मिडिल ईयर का पार्ट है स्टेचियन ट्यूब, ये हमारे फैरिंग्स से कनेक्ट होती है। स्टेचियन ट्यूब जो है ये इलास्टिन फाइबर्स की बनी होती है, इलास्टिन फाइबर्स की, ये भी आप याद रखेंगे। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, that is option number C, middle ear with pharynx, option number C is correct. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Next question, membranous labyrinth is filled with a fluid called. Membranous labyrinth हमारे इंटरनल ईयर का पार्ट है और ये फ्लूइड से फिल्ड होता है। इस फ्लूइड को हम क्या कहते हैं, इंडोलिम्फ, पेरीलिम्फ, होलोलिम्फ या फिर जक्स्टालिम्फ। अगर हम यहाँ इंटरनल ईयर ड्रॉ करें, ये हमारा इंटरनल ईयर का पार्ट है कॉकलिया, है ना, ये क्या है कॉकलिया, कॉकलियर ऑपरेटस है। अभी हमने बताया ये क्या है फेनेस्ट्रा ओवेलिस, फेनेस्ट्रा ओवेलिस या इसी को हम राउंड, सॉरी इसी को हम ओवल विंडो कह देते हैं, ओवल विंडो। ये आपका फेनेस्ट्रा रोटेंडस है जिसे हम राउंड विंडो कह देते हैं। और ये क्या है, ये आपका कॉकलिया है, है ना, इसको हमने एक्सटेंड करके दिखाया है।
कॉक्लिया का जो ये बाहर की तरफ का पार्ट है इसे हम बोनी लेबायरेंथ कहते हैं एंड जो ये अंदर की तरफ की पार्ट है इसको हम मेम्ब्रेनस लेबायरेंथ कहते हैं। जो बोनी लेबायरेंथ है इसके बीच में जो फ्लूइड होता है इस फ्लूइड को हम पेरीलिम्फ कहते हैं। यहाँ पर जो फ्लूइड फिल्ड है इसको हम पेरीलिम्फ कहते हैं एंड जो ये अंदर की तरफ फ्लूइड है इसको हम इंडोलिम्फ कहते हैं, इंडोलिम्फ। एंड जो यहाँ पर आप ये कर्व्ड स्ट्रक्चर्स देख रहे हैं, है ना, कॉक्लिया का जो ये कर्व्ड स्ट्रक्चर्स होता है इसको हम हेलिकोट्रीमा कहते हैं, हेलिकोट्रीमा। तो याद रखना इसे हम हेलिकोट्रीमा कहते हैं। अब आपसे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, membranous, membranous labyrinth fulfilled with fluid called as endolymph. इसे हम क्या कहते हैं, इंडोलिम्फ। क्लियर। सो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया, that is option number A, endolymph. अगला क्वेश्चन देखते हैं, the area in brain which is associated with strong emotions is. Strong emotions is, brain का कौन सा हिस्सा हमारे स्ट्रॉन्ग इमोशन से रिलेटेड है? Cerebral cortex, cerebellum, limbic system या फिर मेड्यूला। तो हमने प्रीवियस क्लास में बताया था आपको कि हमारे एग्रेसिव नेचर्स के लिए, हमारे सेक्सुअल एक्टिविटीज़ के लिए, सेक्सुअल बिहेवियर के लिए, है ना, फेस एक्सप्रेशंस के लिए, इन सारी चीज़ों के लिए कौन-कौन रिस्पॉन्सिबल होता है। तो जो हमारा लिम्बिक सिस्टम है, है ना, लिम्बिक सिस्टम, इसमें दो पार्ट्स आते हैं, एमिगडेला, एमिगडेला एंड हिप्पोकैम्पस। हिप्पोकैम्पस। जो हमारा एमिगडेला है ये हमारे एग्रेसिव बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना, एग्रेसिव बिहेवियर के लिए रिस्पॉन्सिबल है। एंड जो हिप्पोकैम्पस है ये शॉर्ट मेमोरी को लॉन्ग टर्म मेमोरी में कन्वर्ट करता है। और इसके साथ साथ एग्रेसिव नेचर, इमोशंस, इन सारे बिहेवियर के लिए हमारा लिम्बिक सिस्टम रिस्पॉन्सिबल होता है। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो गया, option number C, limbic system. Next question, compression of spoken and written words take place in the region of.
Comprehension of spoken and written words, है ना, यानी कि वॉइस को हम अंडरस्टैंड कैसे कर पाते हैं, चीज़ों को हम अंडरस्टैंड करने के बाद कैसे लिख पाते हैं, है ना, इसके लिए हमारे ब्रेन का कौन सा पार्ट या कौन सा एरिया रिस्पॉन्सिबल है। Association area, motor area, Wernicke's area या फिर ब्रोकॉस एरिया। अगर हम बात करें, हम ब्रेन को थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, fore brain, middle brain and hind brain. जो हमारा फोर ब्रेन है इसमें मेन टू पार्ट्स हैं। देखिए आपका cerebrum, cerebrum and diencephalon. Diencephalon जो सेरिब्रम है इसमें फोर लोब्स हैं, frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe and occipital lobe. Frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe and occipital lobe. जिसमें जो हमारा फ्रंटल लोब है, फ्रंटल लोब में आपको फोर एरियाज देखने को मिलेंगी, association area, motor area, pre motor area and आपका that is Broca's area, Broca's area, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें टेम्पोरल एरिया की, तो टेम्पोरल एरिया में, टेम्पोरल लोब में आपको ब्रोकॉस एरिया मिलेगा, Broca's area, auditory area, olfactory area. Occipital में आपको विजन एरिया है ना, विजुअल एरिया मिलेगा जो कि विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है। और पेराइटल में सेटाइटरी एरिया, पेराइटल में आपका सोमेस्थेटिक एरिया और गस्टेटरी एरिया देखने को मिलेगा, सोमेस्थेटिक एरिया और गस्टेटरी एरिया, ठीक। आप लिखना सारी चीज़ें। तो आपसे यहाँ पर पूछा गया है comprehension of spoken and write written words. अगर हम बात करें वर्निक्स एरिया की, तो वर्निक्स एरिया जो हमारा है ये कहाँ है, टेम्पोरल एरिया में, ठीक है। वर्निक्स एरिया कहाँ है, टेम्पोरल एरिया में, और यही हमारी वॉइस को अंडरस्टैंडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है ना, स्पीच या वॉइस को अंडरस्टैंडिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो यहाँ पर आप बताइए आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। जो आपका ब्रोकॉस एरिया है ये आपके फ्रंटल लोब में प्रेजेंट है, जो कि वॉइस या स्पीच प्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना, जो हम बोल पा रहे हैं उसके लिए हमारा ब्रोकॉस एरिया रिस्पॉन्सिबल है। सो यहाँ पर आप देखिए करेक्ट आंसर क्या हो गया, option number C is correct.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगर आपने चीज़ों को अच्छे से डिटेल में पढ़ रखा है तभी आप समझ पाएंगे, नहीं तो हो सकता है थोड़ा आपको अंडरस्टैंडिंग ना हो कि ब्रोकस एरिया क्या है, वर्निक्स एरिया क्या है, सोमेस्थेटिक एरिया क्या है, गस्टेटरी एरिया क्या है, है ना। तो प्लीज़ आप थोड़ा सा डिटेल में पढ़ें। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना। देखिए, rods and cones of eyes are modified. हमारी आई की जो रॉड सेल्स हैं एंड कोन सेल्स हैं जो कि डिम लाइट और जो है डे लाइट में विजन के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, है ना। रॉड सेल्स हैं जो कि रॉडोप्सिन प्रोटीन की हेल्प से इन विजन की प्रोसेस कंप्लीट होती है ना, या हम कह सकते हैं जो हमारी रॉड सेल्स हैं, जो हमारी रॉड सेल्स हैं ये डिम लाइट में देखने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। जो हमारी कोन सेल्स हैं, है ना, ये लाइट में देखने के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं। क्लियर? तो आपको बताना है कि ये किसका मॉडिफिकेशंस हैं, मल्टीपोलर न्यूरॉन का, यूनिपोलर न्यूरॉन का, बाइपोलर न्यूरॉन का, या फिर नन ऑफ these. देखिए जो हमारी रेटिना है इसमें क्या-क्या प्रेजेंट है, ये हमारी रॉड सेल्स प्रेजेंट हैं, है ना, और ये कोन सेल्स, रॉड सेल्स, फिर ये हमारी cone cells, rod cells and ये हमारी कोन सेल्स, रॉड सेल्स। उसके बाद क्या प्रेजेंट है, बाइपोलर न्यूरॉन, है ना। साइटॉन बॉडी के दोनों तरफ एक्सॉन है तो इसे हम क्या कहेंगे, बाइपोलर न्यूरॉन। बाइपोलर न्यूरॉन के बाद क्या प्रेजेंट है, गैंग्लियोनिक सेल, है ना, गैंग्लियोनिक सेल प्रेजेंट है। तो यही तो मिलकर क्या बनाते हैं, हमारे आई का रेटिना बनाते हैं, है ना। और यहीं पर जब लाइट फॉल होती है तो हमारी रेटिना इमेज का फॉर्मेशन करती है। सो, जो रॉड एंड कोन सेल्स हैं ये क्या है, बाइपोलर न्यूरॉन से अटैच है, यानी कि ये क्या है, बाइपोलर न्यूरॉन ही है। ठीक है, सो यहाँ पर correct answer option number C. Clear. Next question देखिए, the number of occipital condyles in man is. Man की जो स्कल है या जो क्रेनियम बोन है ये कैसी है, that is dicondylic है या फिर मोनोकॉन्डाइलिक है। अगर हम बात करें बर्ड्स एंड रेप्टाइल्स की, तो बर्ड्स एंड रेप्टाइल्स में जो स्कल होती है ये मोनोकोंडाइलिक होती है, मोनोकोंडाइलिक।
इस तरीके से ये मोनोकोंडाइलिक होता है। इनकी स्कल में केवल एक ही ऑक्सीपिटल कोंडाइल प्रेजेंट होता है, ऑक्सीपिटल कोंडाइल। लेकिन अगर हम बात करें एम्फीबियन एंड मैमल्स की, तो एम्फीबियन एंड मैमल्स की जो स्कल है ये डाइकोंडाइलिक होती है इस तरीके से। यहाँ पर दो ऑक्सीपिटल कोंडाइल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि हमारी एटलस बोन, जो हमारी सर्विकल की फर्स्ट वर्टिब्री है, दैट इज एटलस, है ना, क्या है, एटलस। तो एटलस के कोंडाइलर फोसा से जॉइंट बनाती है, एटलस के कोंडाइलर फोसा से जॉइंट होती है और इस जॉइंट को हम कोंडाइलर जॉइंट कहते हैं, ठीक है, ऑक्सीपिटल कोंडाइलर जॉइंट कहते हैं। तो आप याद रखना जो बर्ड्स एंड रेप्टाइल्स हैं ये मोनोकोंडाइलिक होते हैं एंड जो एम्फीबियंस एंड मैमल्स हैं ये डाइकोंडाइलिक होते हैं। सो, अब आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो गया, the number of occipital condyles in man, यानी कि मैमल्स की बात हुई है तो यहाँ पर दो ऑक्सीपिटल कोंडाइल्स प्रेजेंट हैं, correct answer option number B. चलिए next question, sympathetic nervous system induce, जो सिंपैथिक नर्वस सिस्टम है, है ना, ये क्या इंड्यूस करता है, secretion of digestive juice, heart beat, secretion of saliva या फिर ऑल ऑफ दिस। तो अगर हम अब बात करें नर्वस सिस्टम की, तो नर्वस सिस्टम में दो पार्ट हैं, दो पार्ट हैं, peripheral nervous system and central nervous system. Central nervous system में भी दो तरीके का हमारा नर्वस सिस्टम है, एक सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और एक आपका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, ठीक है। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम और सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम। जो सिंपैथिक नर्वस सिस्टम है ये क्या करता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम हमारी बॉडी के सभी सिक्रीशन को इनहिबिट करता है, ठीक है, सभी सिक्रीशन को क्या इनहिबिट करता है एक्सेप्ट इजाकुलेशन। इजाकुलेशन को ये सिंपैथिक नर्वस सिस्टम प्रमोट कराता है। इसके अलावा हमारी बॉडी में जितने भी सिक्रीशन होते हैं, चाहे वो डाइजेस्टिव जूस से रिलेटेड हो, सलाइवा से, यूरिनेशन, ये सभी secretion sympathetic nervous system inhibit कराता है, पैरा पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इनको कराता है, है ना। जब इम्पल्स आएगा तो उसके लिए कौन सा नर्व इम्पल्स लेकर जाएगा, सेंसरी नर्व और मोटर नर्व, तो उसमें पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम इन्वॉल्व होगा, ठीक है। तो यहाँ आपसे पूछा गया है सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम इंड्यूस क्या करेगा, हार्ट बीट, ये हार्ट बीट को इंड्यूस करेगा, डाइजेस्टिव सिक्रीशन नहीं करेगा और सलाइवा के भी सिक्रीशन नहीं करेगा। क्लियर, क्योंकि ये इजैकुलेशन को छोड़कर और सभी प्रकार के सिक्रीशन को इनहिबिट करता है। So correct answer option number B. Next question देखिए, the fluid filled in the space between lens and cornea is termed. हमारी आई में लेंस प्रेजेंट है और कॉर्निया है ना, लेंस और कॉर्निया के बीच में कौन सा फ्लूइड प्रेजेंट होता है? विट्रस फ्लूइड या vitreous humour, aqueous humour, synovial fluid या फिर ऑल ऑफ द एबव। तो हम सभी जानते हैं यहाँ पर आप सबसे फर्स्ट टाइम दो ऑप्शन को एलिमिनेट कर सकते हैं, ऑल द एबव नहीं होगा। साइनोवियल फ्लूइड जो है ये हमारे बोन्स में प्रेजेंट होता है ना, दो बोन्स के बीच में ये फ्लूइड प्रेजेंट होता है जिसको साइनोवियल मेम्ब्रेन सराउंड किए रहती है, तो ये भी इनकरेक्ट हुआ। तो इस तरीके से दो ऑप्शन तो एलिमिनेट हुए। अब देखेंगे विट्रस ह्यूमर और एक्वस ह्यूमर जो कि हमारी आई के फ्लूइड हैं और ये किसके बीच प्रेजेंट होते हैं। तो इसके लिए हम एक आई का डायग्राम ड्रॉ करेंगे। देखिए देखिए बस अंडरस्टैंडिंग के लिए डायग्राम ड्रॉ किया है, ठीक है। हमारी आई में मेन थ्री लेयर्स हैं। क्या? जो फर्स्ट लेयर है ये हमारी स्क्लेरा है, स्क्लेरा, और यही स्क्लेरा आगे आकर है ना वन थर्ड पार्ट इसका कॉर्निया बना लेता है। तो ये हमारा क्या है, आगे की तरफ कॉर्निया है, ये आपका स्क्लेरा है। उसके बाद जो सेकेंड लेयर है, जो सेकेंड लेयर है दैट इज़ कोरॉइड है, है ना, और यही कोरॉइड आगे इसमें सस्पेंसरी लिगामेंट से लेंस होल्ड रहता है, सस्पेंसरी लिगामेंट से लेंस होल्ड रहता है। तो ये सेकेंड लेयर क्या हुई, कोरॉइड। और इनर मोस्ट लेयर क्या है, दैट इज़ रेटिना, ये हमारी इनर मोस्ट लेयर है रेटिना। कॉर्निया, ये हमारी कॉर्निया है ना, कॉर्निया के यहाँ पर क्या है, कंजक्टिवा। जो कॉर्निया है ये हमारी कॉर्निया और ये लेंस, इसके बीच में जो फ्लूइड रहता है इस फ्लूइड को हम क्या कहते हैं, इक्वस ह्यूमर कहते हैं। इस फ्लूइड को हम इक्वस ह्यूमर कहते हैं। एंड लेंस और रेटिना, ध्यान से सुनेंगे आप, जो लेंस और रेटिना के बीच में यहाँ पर जो फ्लूइड फिल होता है, ठीक है, जेली लाइक जो फ्लूइड यहाँ पर फिल होता है, इसको हम विट्रस फ्लूइड कहते हैं। क्या? विट्रस ह्यूमर या विट्रस फ्लूइड। जो विट्रस ह्यूमर है ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान इसका फॉर्मेशन होता है, और जो इक्वस ह्यूमर है ये जो है रिटेन होता रहता है, ड्रेन। जो इक्वस ह्यूमर है ये लाइफ में डेली बनता है, डेली रिटेन होता रहता है, और इसको स्लिम ऑफ कैनाल की सेल्स होती हैं कॉर्निया में। कॉर्निया में स्लिम ऑफ कैनाल की जो सेल्स होती हैं या कैनाल ऑफ स्लिम जो होती हैं वो इसको सिक्रीट करती रहती हैं। लेकिन जो विट्रस ह्यूमर है ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट के दौरान बनता है और ये लाइफ में फिर से रिटेन नहीं होता है और ना ही ये दोबारा बनता है।
ठीक है, तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है लेंस और कॉर्निया के बीच में, तो लेंस और कॉर्निया के बीच में हमारा क्या आ जाएगा, एक्वस ह्यूमर। ठीक है, और अगर आपसे पूछा जाए लेंस और रेटिना के बीच में, लेंस और रेटिना के बीच में, तो आपका आंसर आएगा विट्रस ह्यूमर। क्लियर? एक क्वेश्चन से आपके दो क्वेश्चन आई होप क्लियर हो गए। चलिए, सो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Alleles of a gene are found on, जो जीन के एलील्स हैं, है ना, हमारे जीन कहाँ प्रेजेंट हैं, क्रोमोसोम में। क्रोमोसोम किससे बना हुआ है, क्रोमोसोम हमारे डीएनए की पैकेजिंग के थ्रू बना है, है ना। तो ये जो हमारा क्रोमोसोम है इस पर जीन प्रेजेंट है, तो जीन में क्या होते हैं, जो जीन है उसमें एक्चुअली क्या होते हैं, एलील्स होते हैं, है ना। क्या होते हैं, एलील्स। तो एलील्स ही कहाँ प्रेजेंट होते हैं, same chromosome, any chromosome, homologous chromosome या फिर नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम, या फिर नॉन होमोलोगस क्रोमोसोम। तो आप सभी जानते हैं जो एलील्स हैं ये होमोलोगस क्रोमोसोम पर प्रेजेंट होते हैं। So correct answer option number C. Next question, the genes controlling the seven P characters studied by Mendel are now known to be located on how many different chromosome. Gregor John Mendel, जिन्हें हम फादर ऑफ जेनेटिक्स कहते हैं, है ना, इन्होंने थ्री लॉ दिया था। लॉ ऑफ डोमिनेंस, जो कि अभी इसको केवल हाइपोथेसिस की तरह माना जाता है, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, है ना, और आपका लॉ ऑफ हाइब्रिडाइजेशन। तो मेंडल ने अपने एक्सपेरिमेंट मटर के प्लांट पे किया था, सभी को पता है ना, पी प्लांट पर किया था, क्योंकि पी प्लांट जो है ये आपका बाइसेक्सुअल प्लांट था, इजीली ग्रो हो सकता था, बहुत फास्ट ग्रो करता था, है ना, ये सारी चीज़ें थी। तो उन्होंने अपना ये जो वर्क किया था ये सेवन ईयर्स किया था, ठीक है, याद रखना इनका जो एक्सपेरिमेंट है ये सेवन ईयर्स तक चला था। और इन्होंने पी में जो कंट्रास्टिक कैरेक्टर्स लिए थे, है ना, वो कितने थे, सेवन कंट्रास्टिक कैरेक्टर्स लिए थे। लेकिन ये सेवन कंट्रास्टिक कैरेक्टर पी के कितने क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे ये आपको बताना है। तो ये सेवन कंट्रास्टिक कैरेक्टर्स जो थे ये फोर क्रोमोसोम पर प्रेजेंट थे। So correct answer option number B. इसके अलावा आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनके कितने कैरेक्टर कलर से रिलेटेड थे, ठीक है, सेवन कंट्रास्टिक कैरेक्टर जो उन्होंने लिए थे उनमें से कितने कलर बेस्ड थे, तो थ्री इनके कंट्रास्टिक कैरेक्टर जो हैं वो कलर बेस्ड थे। अगर आपसे कलर से रिलेटेड पूछा जाए तो करेक्ट आप थ्री बताएंगे। क्लियर।
नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which one of the following is the most widely accepted method of contraception in India at present time. Present time में कॉन्ट्रासेप्शन के लिए सबसे मोस्ट एक्सेप्टेड मेथड्स को कौन सी मेथड्स को यूज़ किया जाता है? Tubectomy, diaphragm, IUD, intrauterine device या फिर सर्विकल कैप्स। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? That is option number C, intrauterine device को प्रेजेंट टाइप में मोस्टली यूज़ किया जाता है फॉर कॉन्ट्रासेप्शन, है ना, प्रेगनेंसी कंसीव ना हो इसके लिए। अगर हम बात करें कि टाइप्स ऑफ आईयूडी, आईयूडी कितने टाइप्स की होती हैं? देखिए इंट्रायूटेराइन डिवाइस थ्री टाइप्स की हो सकती हैं, non medicated IUD, hormonal IUD और कॉपर रिलीजिंग आईयूडी। अगर हम बात करें नॉन मेडिकेटेड आईयूडी तो इसमें लिपिस लूप यूज़ करते हैं, है ना। हार्मोनल की बात करें तो हार्मोनल में आपका प्रोजेस्टासर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये कैसा है? हार्मोनल आईयूडी है जिसमें हम प्रोजेस्टासर्ट यूज़ करते हैं और L N G twenty, L N G twenty, clear. और अगर बात करें हम कॉपर रिलीजिंग आईयूडी की तो कॉपर रिलीजिंग आईयूडी में आपका आ जाता है copper T, copper T seven, ठीक है, कॉपर टी सेवन और multi load three seven five, multi load three seven five. तो ये तीन तरीके की हमारी इंट्रायूटेराइन डिवाइस होती हैं जिन्हें हम कॉन्ट्रासेप्शन के लिए यूज़ करते हैं। क्लियर। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या था? That is option number C, intrauterine device. Next question, next question, cytoplasm surrounding mitochondria present in the middle piece of sperm is. Sperm के मिडिल पीस में जहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट होती है, जो माइटोकॉन्ड्रिया है ये साइटोप्लाज्म से सराउंडेड होती है, तो इसे हम क्या कहते हैं? मैन, मैनसेट, सेंट्रोप्लाज्म, माइक्रोप्लाज्म या फिर एक्रोसोम, या फिर एक्रोसोम। देखिए सपोज करिए ये हमारा स्पर्म है, ठीक है, ये ह्यूमन स्पर्म है जो कि स्पून शेप्ड होता है। ह्यूमन स्पर्म में फोर पार्ट्स होते हैं। हेड, ये स्पर्म का हेड पार्ट है एंड ये स्पर्म का नेक पार्ट है, है ना। नेक पार्ट के बाद ये स्पर्म का मिडिल पीस है, मिडिल पीस, और मिडिल पीस से फिलामेंट निकला रहता है और सबसे एंड में ये क्या है, इसकी टेल है, ठीक है। Head, neck region, middle piece, filament and tail. Filament and tail जो कि स्पर्म के मोटिलिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। क्लियर। नाउ अब देखिए हेड के टिप पर ये जो स्ट्रक्चर्स होती है इसे हम एक्रोसोम कहते हैं और एक्रोसोम गोल्जी बॉडी का मॉडिफिकेशन होता है। स्पर्म का ये न्यूक्लियस प्रेजेंट है जो कि हैप्लॉइड है। जो स्पर्म है इसके मिडिल पीस में स्पाइरल माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है, स्पाइरल माइटोकॉन्ड्रिया प्रेजेंट है जिसे हम नेवेन कर्ण कहते हैं। ये भी इम्पॉर्टेंट है, याद रखना, नेवेन कर्ण, जिसे हम नेवेन कर्ण कहते हैं। जैसे हम मसल्स की माइटोकॉन्ड्रिया को सार्कोसोम कहते हैं। याद रखना, कभी आपसे पूछा जाए अगर कि मसल की माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं तो मसल की माइटोकॉन्ड्रिया को सार्कोसोम कहते हैं, सार्कोसोम। क्लियर। तो वैसे ही स्पर्म की माइटोकॉन्ड्रिया को नेबेन कर्ण कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के चारों तरफ यहाँ पर जो, जो इसका साइटोप्लाज्म होता है, ठीक है, जो इसका साइटोप्लाज्म है उसको हम मैनसेट कहते हैं। क्या? मैनसेट। और उसके बाद नेक रीजन में एक सेंट्रियोल प्रेजेंट होता है जिसे हम प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल कहते हैं, और मिडिल पीस के एंड पर एक सेंट्रियोल प्रेजेंट होता है जिसे हम डिस्टल सेंट्रियोल कहते हैं। आप जानते हैं जो फीमेल ओवम है, जो सेकेंडरी ऊसाइट है, उसमें सेंट्रियोल नहीं होता है, इसलिए वो मेटाफेज स्टेज में अरेस्ट हो जाती है, उसका फर्दर डिवीज़न, अ, मियोसिस नहीं हो पाता है। तो यही इसका सेंट्रियोल जब फर्टिलाइजेशन होगा तब उसको उसमें मियोसिस की प्रोसेस को वो कंप्लीट करेगा, है ना। तो अब आप समझ गए यहाँ पर माइटोकॉन्ड्रिया के चारों तरफ जो साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है इन केस ऑफ स्पर्म, तो उसे हम मैनसेट कहते हैं। So correct answer option number A. Please आप इन सारी चीज़ों को अच्छे से नोट कर लीजिए, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Correct answer option number A. चलिए next question, labium majora of a female mammal is homologous to. Labia majora जो कि फीमेल रिप्रोडक्टिव का पार्ट है, है ना, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का पार्ट है लेबियम मेजोरा। ये मैमल्स यानी कि ह्यूमन के किस रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के होमोलोगस होती है? पेनिस, प्रोस्टेट ग्लैंड, एपिडिडाइमिस या फिर स्क्रोटल सैक, या फिर स्क्रोटल सैक जिसमें वन पेयर टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं, वन पेयर टेस्टिस। जो स्क्रोटल सैक है, है ना, स्क्रोटल सैक ये एब्डोमिनल कैविटी के बाहर होता है, ये बात आप याद रखना। एक बार हम यहाँ पर देखेंगे कि homologous organ in male and female. Homologous organ means, homologous that means origin same, है ना। ऐसे ऑर्गन्स जिनकी ओरिजिन सेम टिश्यू से हुई है लेकिन इनके फंक्शन अलग-अलग हैं, ऐसे ऑर्गन्स को हम होमोलोगस ऑर्गन्स कहते हैं। एनालॉगस ऑर्गन क्या होते हैं? जिनकी ओरिजिन सेम टिश्यू से ना हुई हो लेकिन उनके फंक्शन सेम हो तो उन्हें हम एनालॉगस ऑर्गन कहते हैं। हम बात करेंगे होमोलोगस ऑर्गन की, जिनकी ओरिजिन तो सेम टिश्यू से हुई है लेकिन इनके फंक्शन अलग-अलग हैं। तो हम सिमिलरिटीज़ की बात करेंगे कि मेल एंड फीमेल में रिप्रोडक्टिव ऑर्गन कौन-कौन से सिमिलर ओरिजिन से बने हैं। जैसे बात करते हैं स्क्रोटल सैक की, तो स्क्रोटल सैक एंड फीमेल में लेबिया मेजोरा एक तरीके के टिश्यू से बने हैं लेकिन इनके फंक्शन अलग-अलग हैं। क्लियर? सो आप याद रखेंगे मेल में स्क्रोटल सैक एंड फीमेल में लेबिया मेजोरा होमोलोगस ऑर्गन है। मेल में सेमिनल वेसिकल्स यूट्रस के होमोलोगस हैं। बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड, मेल में बल्बो यूरेथ्रल ग्लैंड या फिर कॉपर्स ग्लैंड, फीमेल के बल्बो वेस्टिब्युलर ग्लैंड या इसी को और क्या कहते हैं, बर्थोलिन ग्लैंड के सिमिलर होते हैं, होमोलोगस होते हैं, बट फंक्शन सेम नहीं है, याद रखना। प्रोस्टेट ग्लैंड, मेल में प्रोस्टेट ग्लैंड याद रखना, मेल में ये एक अनपेयर्ड ग्लैंड होती है। प्रोस्टेट ग्लैंड केवल वन प्रेजेंट होती है और ये अनपेयर्ड होती है, जबकि बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, सेमिनल ग्लैंड, ये दोनों ही जो सेमिनल वेसिकल्स हैं ये दोनों ही पेयर्ड होती हैं, दो दो प्रेजेंट होती हैं। प्रोस्टेट ग्लैंड मेल में, फीमेल के पैरायूरेथ्रल ग्लैंड, पैरायूरेथ्रल ग्लैंड के सिमिलर होती है, होमोलोगस है। और इसके साथ साथ आप याद रखना जो फीमेल में क्लाइटोरिस है, फीमेल में क्लाइटोरिस ये मेल के पेनिस के एरेक्टाइल टिश्यू के होमोलोगस होता है, क्योंकि जो क्लाइटोरिस है इसमें भी एरेक्टाइल टिश्यू प्रेजेंट होते हैं। क्लियर? तो प्लीज़ आप इन्हें नोट कर लीजिए। अब आप बता सकते हैं यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। लेबिया मेजोरा जो फीमेल में प्रेजेंट होती है ये किसके होमोलोगस होती है? तो ये मेल के स्क्रोटल सैक के होमोलोगस होती है। So correct answer option number D.
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है। Question number 54, cryptorchidism, cryptorchidism is a condition in which. जो क्रिप्टोर्चिडिज्म कंडीशन है ये क्या है? Testis does not descend into scrotal sac, sperm is not found, male hormones are not reactive, या फिर ओवरीज आर रिमूव्ड, या फिर ओवरीज आर रिमूव्ड। बताइए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए अगर हम बात करते हैं दैट इज़ टेस्टिस की, तो ह्यूमन में वन पेयर टेस्टिस होते हैं और ये स्क्रोटल सैक में प्रेजेंट होते हैं। स्क्रोटल सैक एब्डोमिनल कैविटी के या एब्डोमिनल के बाहर प्रेजेंट होता है इस तरीके से, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है, जो नॉर्मली टेस्टिस हैं वो स्क्रोटम सैक में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन अगर कभी इमेच्योर या प्री मेच्योर, प्री मेच्योर फीटस का बर्थ होता है, यानी कि, अ, that means before seventh months, ठीक है, सेवन, सेवन मंथ से पहले, बिफोर सेवन मंथ अगर प्री मेच्योर बेबी की डिलीवरी होती है तो उस समय जो टेस्टिस हैं ये स्क्रोटम में डिसेंड नहीं हो पाते हैं और ये यहीं एब्डोमिनल कैविटी में रह जाते हैं, ठीक है। तो जो ये क्लिनिकल एबनॉर्मलिटीज़ है इसी को हम क्रिप्टोर्चिडिज्म के नाम से जानते हैं। Testis does not descend into scrotal sac, है ना, जो टेस्टिस है वो स्क्रोटल सैक में डिसेंड नहीं हो पाते हैं। तो फिर इसके लिए जो है हम इसको, आ, क्लिक, क्लिनिकली ठीक किया जा सकता है, इसके लिए, आ, सर्जरी करके इसको ठीक किया जा सकता है। तो हम इस सर्जिकल टर्म को क्या कहते हैं, दैट इज़ आ, जो ऑर्चिडोप्लेक्सी कहते हैं। आप याद रखना, आर्चिडो, आर्चिडोप्लेक्सी। जब हम इसे, अ, सर्जिकल ट्रीटमेंट के थ्रू टेस्टिस को स्क्रोटम में डिसेंड करवाएंगे तो हम इसे आर्चिडोप्लेक्सी कहते हैं। आप बताइए हमें रिमूवल ऑफ टेस्टिस क्या कहते हैं, टेस्टिस को रिमूव करना क्या कहते हैं, रिमूवल ऑफ टेस्टिस क्या कहते हैं, ऑर्चिडेक्टोमी कहते हैं, है ना। क्या कहते हैं, और, ऑर्चिडेक्टोमी, आर्चिडेक्टोमी, ठीक है। या और इसे क्या कह देते हैं, कैस्ट्रेशन भी इसी को कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, कभी पूछ लिया जा सकता है, आपका ह्यूमन फिजियोलॉजी से रिलेटेड है, तो याद रखना। टेस्टिस के रिमूवल को ऑर्चिडेक्टोमी कहते हैं या फिर इसी को हम कैस्ट्रेशन कह देते हैं। इसके अलावा कुछ और टर्मिनोलॉजी है जिसे आप याद रखेंगे। मोनो ऑर्चिडिज्म क्या है, मोनो ऑर्चिडिज्म, पॉलीआर्चिडिज्म और सिन ऑर्चिडिज्म, आप बताइए इनका मतलब क्या है। Mono orchidism means scrotal sac में केवल एक टेस्टिस प्रेजेंट है, है ना, केवल ये सारी एबनॉर्मलिटीज़ हैं, याद रखना। तो हम उसे क्या कहेंगे, अगर टेस्ट, अगर केवल एक टेस्टिस प्रेजेंट है तो इसे हम मोनो आर्चिडिज्म कहेंगे, और अगर स्क्रोटल सैक में एक से ज़्यादा टेस्टिस प्रेजेंट है तो इसे हम पॉली आर्चिडिज्म कहेंगे। एंड अगर दोनों टेस्टिस, ठीक है, स्क्रोटल सैक में अगर दोनों टेस्टिस एक दूसरे से फ्यूज हैं तो इसे हम सिन ऑर्चिडिज्म कहते हैं। ठीक है, अगर ये दोनों ही टेस्टिस फ्यूज हैं तो इसे हम सिन ऑर्टिज्म, सिन आर्चिडिज्म कहते हैं। क्लियर? तो I hope आप अच्छे से ये सारे पॉइंट समझ गए होंगे। चलें, अच्छा आप हमें बताना कि यूट्रस के रिमूवल को क्या कहते हैं। प्लीज़ आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना अगर कोई एबनॉर्मलिटीज़ हुई, कुछ ऐसा केस हुआ कि यूट्रस रिमूव करना पड़ गया, तो हम इसे क्लिनिकली टर्म में क्या कहते हैं यूट्रस के रिमूवल को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है, development of animal embryo from egg without fertilization is called. Without fertilization, है ना, तो इसे हम क्या कहेंगे, पार्थिनोजेनेसिस, पार्थिनोकार्पी, एपोस्पोरी या फिर एपोमिक्सिस, या फिर एपोमिक्सिस। हमने आपको पार्थिनोजेनेसिस कहाँ बताया था, हनी बी में, है ना। अगर आप सभी हमारी प्रीवियस वीडियोस अच्छे से करते हैं, सभी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो डेफिनेटली आपको याद होगा। हमने हनी बी में सेक्स डिटर्मिनेशन पढ़ाया था, तो वहाँ हमने आपको बताया था पार्थिनोजेनेसिस के बारे में। जब एग से, है ना, अनफर्टिलाइज्ड एग से, एग से कंप्लीट एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है, है ना, एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है बाया पार्थिनोजेनेसिस, है ना, तो इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम क्या कहते हैं, पार्थिनोजेनेसिस। यानी कि यहाँ पर क्या हुआ है, यहाँ पर मेल गैमीट के साथ, है ना, मेल गैमीट के साथ यहाँ पर फ्यूज़न नहीं हुआ है, without male gametes, without fertilization embryo का फॉर्मेशन हो जाता है, तो इस कंडीशन को हम पार्थिनोजेनेसिस कहते हैं। और ये हमें हनी बी के जो मेल हनी बी है उसमें देखने को मिलता है। मेल हनी बी को क्या कहते हैं, ड्रोन, है ना, जो कि क्या है, ये स्ट्राइल होता है। क्लियर, क्योंकि ये हैप्लॉइड होता है। मेल हनी बी में टोटल 16 क्रोमोसोम नंबर होते हैं जो मेल हनी बी है।
और अगर हम बात करें यहाँ पर पार्थिनोकार्पी की, तो पार्थिनोकार्पी क्या है? Without fertilization development of fruit, है ना, बिना फर्टिलाइजेशन के अगर फ्रूट का डेवलपमेंट हो जाता है तो इसे हम पार्थिनोकार्पी कहते हैं। और ऐसे फ्रूट सीडलेस होते हैं। ऐसे फ्रूट कैसे होते हैं? सीडलेस होते हैं। क्लियर। और ऐसे फ्रूट को हम वर्जिन फ्रूट कहते हैं, वर्जिन फ्रूट कहते हैं। और जो बिना फर्टिलाइजेशन के एम्ब्रियो का फॉर्मेशन हो जाता है तो इन्हें हम वर्जिन एनिमल्स कहते हैं, वर्जिन एनिमल्स। क्लियर। एपोमिक्सिस क्या होता है? Apomixis without fertilization development of seed, बिना फर्टिलाइजेशन के अगर सीड का डेवलपमेंट हो जाता है तो इसे हम एपोमिक्सिस कहते हैं। एम्फीमिक्सिस किसे कहते हैं? एम्फीमिक्सिस, एम्फीमिक्सिस तो एम्फीमिक्सिस में मेल एंड फीमेल गैमेट के फ्यूज़न के बाद जो जाइगोट बनता है इसी को हम एम्फीमिक्सिस कहते हैं। तो जो हमारा ट्रू फर्टिलाइजेशन है उसी को हम एम्फीमिक्सिस कह देते हैं। क्लियर। चलिए यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या था? That is option number A, parthenogenesis. Next question देखते हैं, question number 56, neoteny refers to. Neoteny क्या रिफर्स करती है? Development animal, pre adult animal, metamorphosis या फिर retention of larval और embryonic trait in the adult body, in the adult body. दो टर्म होते हैं, एक नियोटेनी एंड एक पीडोजेनेसिस। नियोटेनी और पीडोजेनेसिस। नियोटेनी में क्या होता है, जब एडल्ट के अंदर, जब एडल्ट के अंदर लार्वल कैरेक्टर अपीयर हो जाते हैं, लार्वल कैरेक्टर का डेवलपमेंट हो जाता है, तो इस कंडीशन को हम नियोटेनी कहते हैं, यानी कि retention of larval और embryonic characters in the adult. And paedogenesis में क्या होता है, जब लार्वा में, ठीक है, जब लार्वा में सेक्सुअल कैरेक्टर्स डेवलप हो जाते हैं, सेक्सुअल कैरेक्टर किसका फीचर है? एडल्ट का। जब लार्वल स्टेज में या लार्वा में सेक्सुअल कैरेक्टर्स का डेवलपमेंट हो जाता है, यानी कि एडल्ट कैरेक्टर्स देखने को मिलने लगते हैं, तो इसे हम पीडोजेनेसिस कहते हैं। और अगर इसके एग्जाम्पल्स की बात करें तो जो एक्सोलोटल लार्वा होता है, एक्सोलोटल एक्सोलोटल लार्वा, ठीक है। एक्सोलोटल लार्वा में हमें नियोटेनी एंड पीडोजेनेसिस इसकी लाइफ साइकिल में ये दोनों ही स्टेज देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है नियोटेनी, नियोटेनी किसको रिफर्स करता है? रिटेंशन ऑफ लार्वल और embryonic trait in the adult body. Please आप दोनों टर्म नोट कर लें क्योंकि बस थोड़ा सा कंफ्यूजन है। नियोटेनी क्या कर रहा है, ये अपने एडल्ट के कैरेक्टर्स को रिटेन कर रहा है, है ना। हाँ, सॉरी, नियोनेट क्या कर रहा है, ये अपने अंदर जो नियोनेट्स है, है ना, ये जो एडल्ट है नियोनेट्स, नियोनेटी में क्या हो रहा है कि जो एडल्ट है, ठीक है, एडल्ट के अंदर लार्वल कैरेक्टर रिटेन हो रहे हैं, लार्वल कैरेक्टर रिटेन हो रहे हैं। लेकिन पीडोजेनेसिस में क्या हो रहा है, लार्वा के अंदर, लार्वा के अंदर एडल्ट के कैरेक्टर री अपीयर हो रहे हैं, जैसे सेक्सुअल कैरेक्टर्स, तो उसे हम पीडोजेनेसिस कहेंगे। I hope you are understand. थोड़ा था एक्सप्लेन करने में कंफ्यूजन हुआ था, है ना, तो हमने आपको दोबारा बता दिया है। देखिए स्पर्म एक्रोसोम, ये क्या है, acrosome. Sperm acrosome is derived from, तो अभी हमने आपको स्पर्म का डायग्राम बनाकर बताया था। ह्यूमन का स्पर्म स्पून शेप्ड होता है, इसके हेड रीजन में कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर्स देखने को मिलती है जिसे हम एक्रोसोम कहते हैं। तो ये एक्रोसोम किसका मॉडिफिकेशन होता है, that is Golgi bodies. Clear, option number A. Next question, seminal plasma in human males in rich in. जो सेमिनल प्लाज्मा है इसमें क्या रिच होता है, fructose and calcium, glucose and calcium, DNA and testosterone या फिर राइबोज एंड पोटेशियम। तो हमने आपको बताया था जो मेल का सीमेन होता है, मेल का सीमेन, इसमें दो पार्ट होते हैं, एक सॉलिड पार्ट, सॉलिड पार्ट और एक इसका फ्लूइड। जो इसका फ्लूइड है इसी को हम क्या कहते हैं, सेमिनल प्लाज्मा कहते हैं, सेमिनल प्लाज्मा कहते हैं। जो सेमिनल प्लाज्मा है ये fructose and calcium ion rich होता है। जो सॉलिड पार्ट है इसमें हमारा स्पर्म आ जाता है, ठीक है, इसमें क्या आ जाता है, स्पर्म। तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है सेमिनल प्लाज्मा में क्या प्रेजेंट है, that is correct answer option number A, fructose and calcium. Clear. चलिए next question, अगला क्वेश्चन क्या है, which of the following provides nutrition to sperm. Sperm cell को, है ना, जो डेवलपिंग स्पर्म सेल है इसको न्यूट्रिशन कौन प्रोवाइड करता है? Leydig cells, scrotum, Sertoli cells या सस्टा सस्टेनक्यूलर सेल्स या एपिडिडाइमिस। बताइए। सॉरी, देखिए ये ह्यूमन का एक टेस्टिस है, है ना। ह्यूमन में एक पेयर टेस्टिस है, है ना। तो एक टेस्टिस में कई सारे ये टेस्टिक्यूलर लोब्स हैं। टेस्टिक्यूलर लोब्स में एक से तीन, एक से तीन सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं, है ना। ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल, जो ये सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स हैं इनके बीच में जो स्पेस है, है ना, इसको हम इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं और इसमें इंटरस्टिशियल सेल्स प्रेजेंट होती हैं जो कि सेमनीफेरस ट्यूब्यूल्स को डेवलपिंग के लिए और सपोर्ट प्रोवाइड करती हैं, ठीक है, सपोर्ट के लिए होती हैं। अब हम अगर बात करें एक सेमनीफेरस ट्यूब्यूल की, तो हमने यहाँ पर एक टी एस सेक्शन ले लिया है ना, transverse section of seminiferous tubule. Seminiferous tubules में कुछ सेल्स होती हैं जिन्हें हम जर्म सेल्स कहते हैं, ठीक है, जो छोटी सेल्स होती हैं, और कुछ ऐसे लार्ज सेल्स होती हैं जिन्हें हम क्या कहते हैं, that is Sertoli cells, या इन्हीं को हम सस्टेंटाकुलर सेल्स कह देते हैं। तो ये जो छोटी छोटी सेल्स हैं, स्मॉल सेल्स, इन्हें हम जर्म सेल्स कहते हैं और यही जर्म सेल्स मियोसिस करके मेल गैमीट्स प्रोड्यूस करती हैं, ठीक है, मेल गैमीट्स को प्रोड्यूस करती हैं। और जो ये थोड़ा लॉन्ग सेल्स होती हैं इनको हम सर्टोली सेल्स या सस्टेन सस्टेनक्यूलर सेल्स या इन्हीं को हम नर्स सेल भी कहते हैं, जो कि ये डेवलपिंग जर्म सेल्स और जो डेवलपिंग हमारी मेल गैमेट्स को बनाने जो सेल्स हैं, ठीक है, लाइक स्पर्मेटोसाइट्स, इन सभी सेल्स को ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं। सर्टोली सेल्स क्या करती हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती हैं, इसीलिए हम इन्हें सर्टोली सेल्स या सस्टेनक्यूलर या फिर नर्स सेल्स कहते हैं। क्लियर। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following provides nutrition to sperm. Sperm को कौन न्यूट्रिशन दे रहा है, that is Sertoli cells. Correct answer option number C, option number C is correct. Next question, Saheli is a, Saheli क्या है, एक कॉन्ट्रासेप्टिव ड्रग है। Oral contraceptive for females, surgical sterilization method for females, diaphragm for females, surgical method of sterilization in males. बताइए सहेली क्या है। सहेली को सबसे first time C D R I ने फॉर्म्ड किया था, है ना, सी डी आर आई ने बनाया था। सी डी आर आई कहाँ है आपका? ये लखनऊ में है, है ना, सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट। तो सहेली जो पिल्स हैं इनको हम किस लिए यूज़ करते हैं? सहेली पिल्स अभी हमने बताया कि ये कॉन्ट्रासेप्टिव ड्रग्स हैं, तो ये कैसी हैं? Oral contraceptive for females. जो सहेली पिल्स हैं ये नॉन स्टेरॉयडल होती हैं, ठीक है, कैसी होती हैं? Non steroidal. सो यहाँ पर करेक्ट आंसर है आपको option number A. Next question, ZIFT, Z I F T, ZIFT क्या है? जिफ्ट का आपको फुल फॉर्म बताना है। Transfer of zygote into the fallopian tube, transfer of embryo into the uterus, transfer of mixture, mixture of sperm and ova into the fallopian tube, transfer of mixture of sperm and ova into the uterus, है ना। तो जिफ्ट और गिफ्ट दो चीज़ों के बारे में बताया था। देखिए जिफ्ट क्या है और GIFT, ZIFT and GIFT means transfer of zygote, transfer of zygote into the fallopian tube, ठीक है। इसका फुल फॉर्म है transfer of zygote intrafallopian tube. जब हम मेल एंड फीमेल गैमेट का इन विट्रो फर्टिलाइजेशन करवाते हैं तो फिर हम सेरोगेट मदर में इसको ट्रांसफ़र करते हैं। जो हमारे पास एट ब्लास्टोमियर का, एट, एट ब्लास्टोमियर सेल्स का जो हमारे पास जाइगोट होता है, ठीक है, एट ब्लास्टोमियर जाइगोट को हम सेरोगेट मदर के फैलोपियन ट्यूब में ट्रांसफ़र करते हैं। इसी टेक्निक को हम transfer of zygote into the fallopian tube कहते हैं, ठीक है, इसको हम जिफ्ट कहते हैं। और अगर हम बात करें गिफ्ट की तो इसमें हम, इसमें हम गैमीट को ट्रांसफ़र करते हैं फैलोपियन ट्यूब में, तो ट्रांसफ़र ऑफ गैमीट, ठीक है, transfer of gamete into the fallopian tube, clear. इसके अलावा एक और आपका होता है that is I U T, ठीक है, intra, intra uterine transfer. Intra uterine transfer में हम up to eight blastomere, eight blastomere से अधिक वाले जायगोट को यूट्रस में ट्रांसफ़र करते हैं, है ना। एट ब्लास्टोमियर से अगर ज़्यादा का है तो हम उस जाइगोट को क्या कहेंगे, एम्ब्रियो कहेंगे। और एम्ब्रियो, एम्ब्रियो को हम कहाँ उसको ट्रांसप्लांट करेंगे, कहाँ ट्रांसफ़र करेंगे, दैट इज़ यूट्रस की वाल में, यूटेराइन वाल में, क्लियर। तो आपको तीनों चीज़ें याद रखनी है, जिफ्ट, GIFT and I U T. Clear. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर कॉलम फर्स्ट को कॉलम सेकंड के साथ आपको मैच करना है। Oxytocin, luteinizing hormone, progesterone, progesterone, यहाँ पर आप कर लीजिए दैट इज प्रोलैक्टिन। ठीक है, प्रोलैक्टिन, प्रोलैक्टिन हार्मोन का क्या फंक्शन है। और यहाँ पर आपको इन हार्मोन्स के फंक्शन दिए गए हैं जिनसे आपको मैच करना है। Stimulates ovulation, implantation and maintenance of pregnancy, lactation after child birth, uterine contraction during, during labour pain. ठीक है, ड्यूरिंग लेबर पेन। तो सिंपल है, आप मैच कर लेंगे इसको। देखिए ऑक्सीटोसिन रिस्पॉन्सिबल है uterine contraction during labour pain. Luteinizing hormone क्या करता है, स्टिमुलेट्स ओव्यूलेशन, है ना, मेन ओव्यूलेटरी हार्मोन है और L H F S H के साथ मिलकर काम करता है, है ना। तो यहाँ पर आपका स्टिमुलेट ओव्यूलेशन फर्स्ट। प्रोजेस्ट्रॉन क्या करता है, implantation, progesterone implantation and maintains pregnancy. And prolactin क्या करता है, prolactin that is lactation after child birth. तो आप मैच कर लीजिए A fourth, B third, C one and D two. So यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number C, option number C is correct. Next question देखिए, H C G, H P L and relaxin are produced in women, है ना। वुमेन में H C G human chorionic gonadotropin hormone and H P L prolactin hormone and relaxin, ये सभी हार्मोन वुमेन में कब प्रोड्यूस होते हैं? At the time of puberty, only during pregnancy, at the time of menopause या फिर ड्यूरिंग मेंसुरेशन या फिर ड्यूरिंग मेंसुरेशन। सो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number B, only during pregnancy. जब वुमेन प्रेग्नेंट होती है तब ये तीनों ही हार्मोन प्रोड्यूस होते हैं। और I hope आपको तीनों हार्मोन्स के फंक्शन भी पता है। एच सी जी क्या करवाता है, जब हम प्रेगनेंसी का टेस्ट करते हैं तो ये पॉजिटिव टेस्ट लेकर आता है, है ना, प्रेगनेंसी कंसीव हुई या नहीं। जो एच पी एल है प्रोलैक्टिन हार्मोन, ये लैक्टेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और जो रिलैक्सिन है ये हमारे यूट्रस की, अ, यूटेराइन वॉल को कॉन्ट्रैक्ट करता है ड्यूरिंग लेबर पेन, यानी कि डिलीवरी के समय। सो क्लियर, यहाँ पे सारे पॉइंट क्लियर हैं आप लोगों के। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या है, option number B.
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, which character is not associated with white muscle fibre. इनमें से कौन सा व्हाइट मसल फाइबर से एसोसिएटेड नहीं है? Less quantity of myoglobin, number of mitochondria are few, amount of sarcoplasmic reticulum is low, या फिर depend on anaerobic process for energy. यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, देखिए नाट पूछा गया, आप ध्यान रखना नाट पूछा गया है और व्हाइट मसल फाइबर के बारे में यहाँ पर क्या करेक्ट नहीं है। जो हमारी स्केलेटल मसल्स होती हैं, मसल्स में दो तरीके के फाइबर्स प्रेजेंट होते हैं, white muscle fibre and white muscle fibre and red muscle fibre. Please आप नोट करना, हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं। देखिए जो वाइट मसल फाइबर्स हैं इनमें जो मायोग्लोबिन है इसका अमाउंट, मायोग्लोबिन का अमाउंट बहुत कम होता है, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया भी यहाँ पर कम होती हैं, माइटोकॉन्ड्रिया जिससे ये एरोबिक एनएरोबिक होती हैं। इसके अलावा सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम यहाँ पर ज़्यादा होता है, क्या सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और ये फटीक मसल्स होती हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या है, वाइट मसल का करेक्टर है। तो अब देखिए जो हमारी रेड फाइबर है, है ना, मसल के जो रेड फाइबर हैं इनमें माइटोकॉन्ड्रिया अधिक होते हैं, लेकिन यहाँ पर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कम होता है और यहाँ पर आपका मायोग्लोबिन भी ज़्यादा होता है, ठीक है, कंपेयर करते हैं वाइट फाइबर से। इसके अलावा ये स्लो मसल्स हैं और ये फटीक मसल्स हैं, ठीक है, जल्दी फटीक हो जाती हैं। तो अब बताइए यहाँ पर इनमें से कौन सा नहीं होगा। लेस क्वांटिटी ऑफ मायोग्लोबिन, तो आपका ये करेक्ट है, है ना। तो देखिए लेस क्वांटिटी ऑफ मायोग्लोबिन सही है। वाइट मसल फाइबर में जो मायोग्लोबिन है, वाइट मसल फाइबर में जो मायोग्लोबिन है ये ज़्यादा होती है। नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया फ्यू होते हैं, इसीलिए ये एनरोबिक प्रोसेस है, है ना, depend on anaerobic process for energy. Amount of sarcoplasmic reticulum is low, यहाँ पर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, अच्छा नहीं नहीं, देखिए लेस क्वांटिटी ऑफ मायोग्लोबिन सही है आपका, नंबर ऑफ माइटोकॉन्ड्रिया फ्यू होते हैं सही है, amount of sarcoplasmic reticulum is low. जो वाइट मसल सेल्स है इनमें सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम मोस्ट अबंडेंट होता है compare than red muscle fibre, ठीक है। Depend on anaerobic process of energy, और ये एनर्जी के लिए इनमें एनरोबिक रिस्पायरेशन होता है। सो यहाँ पर आपसे नॉट एसोसिएटेड पूछा है, नॉट करेक्ट, तो ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पर क्या होना चाहिए था, लो की जगह पर आपका इंक्रीज होना चाहिए था, ठीक है। So correct answer option number C.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बस वहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ था तो आप इसे करेक्ट कर लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कॉलम फर्स्ट कॉलम सेकेंड। आपको बोन्स के नंबर दिए गए हैं कॉमल कॉलम सेकेंड में और कॉलम फर्स्ट में आपको पार्ट दिए गए हैं, है ना, बॉडी पार्ट्स जिनको आपको करेक्ट मैच करना है। तो हमारी क्रेनियम में कितनी बोन होती हैं, दैट इज़ एट, स्कल में ट्वेंटी नाइन और हाइंड लिम्ब में कितनी बोन होती हैं, थर्टी, रिब्स हमारे पास कितनी हैं, दैट इज़ ट्वेंटी फोर। और यहाँ पर अगर हम बात करें फेशियल बोन की तो फेशियल बोन हमारे पास कितनी है, that is thirteen, sorry fourteen, third सही हो जाएगा फोर्टीन। फेशियल बोन हमारी कितनी है, फोर्टीन। तो आप यहाँ से मैच कर लीजिए, बहुत सिंपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, genetically dwarf plant can be converted into plant of normal height with help of. कोई भी ड्वार्फ प्लांट है तो उसे आप इनमें से किस हार्मोन को अप्लाई करके उसे आप टॉल प्लांट में कन्वर्ट कर सकते हैं, ऑक्सिन, साइटोकाइनिन्स, एथाइलिन या फिर जिब्रेलिन्स। तो अगर हम यहाँ पर साइटोकाइनिन्स की फंक्शन की बात करें तो जो साइटोकाइनिन है ये इंटरनोडल इंटर इंटरनोडल ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है, है ना। जो इंटरनोड है उनको इलोंग इंटरनोड जो है उनको इलोंगेट कर देते हैं, इलोंगेशन। तो इंटरनोड पर यहाँ पर इलोंगेशन होगा तभी तो प्लांट टॉल होगा, है ना। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number B cytokinins. Clear. लेकिन आप याद रखना ये मार्फोलॉजिकली तो ड्वार्फ से टॉल में चेंज हो सकते हैं, लेकिन ये अगर इनका फिर से जो नया सीड आएगा, फिर नया सीड जब जर्मिनेट होगा तो फिर से ये ड्वार्फ प्लांट ही उगेगा, ठीक है। तो ये मार्फोलॉजिकली हम इन्हें जो है टॉल कर सकते हैं, ड्वार्फ से टॉल में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन ये जेनेटिकली मॉडिफाइड नहीं होते हैं, जेनेटिकली ये ड्वार्फ ही रहते हैं, क्योंकि जो हार्मोन है ये मार्फोलॉजिकल चेंजेस के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, ये प्लांट की जीन में इंटरफेयर नहीं कर सकते हैं। So correct answer option number B cytokinins. तो डियर एस्पायरेंट्स, आज की क्लास में हम लोग इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं। नेक्स्ट क्लास में हम लोग इसके rest of next question solve करेंगे। अगर आप UP TGT PGT test series join करना चाहते हैं तो फ्रीली आपको यूट्यूब सीरीज़ पर मिल जाएगी, आप उसे ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। आप टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी आपको प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड किए जाते हैं। क्लियर है? तो ये आपकी UP TGT PGT जो सीरीज़ है इसके लिए कुछ क्राइटेरिया है, जैसे आपको यहाँ पर वन थाउजेंड प्लस करना है, है ना, पता है ना आप सभी को, वन थाउजेंड प्लस करना है। उसके बाद आपके लिए ये टेस्ट सीरीज़ अनपब्लिक कर दी जाएगी। इसलिए आप सभी लोग ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है। जितनी जल्दी आप लोग वन थाउजेंड प्लस हो जाते हैं वैसे ही हम इस टेस्ट सीरीज़ को फ्री कर देंगे। और ये टेस्ट सीरीज़ में आप याद रखना थर्टी टेस्ट हैं टोटल, और ईच टेस्ट में आपके वन ट्वेंटी क्वेश्चंस हैं और सारे क्वेश्चंस आपके इसी लेवल के हैं। थोड़ा बहुत आपको टीजीटी के अकॉर्डिंग भी मिलेंगे क्योंकि यहाँ पर हमने टीजीटी पीजीटी दोनों को ही इंक्लूड किया है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much everyone.